आज के इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके mobile phone me otp nahi aa raha hai तो आप इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। दोस्तों कई बार क्या होता है, आपके नंबर पे OTP नहीं आता है, चाहे आप कहीं भी अपना नंबर को डाल रहे हैं। तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं और 100% आपका OTP आना स्टार्ट हो जाएगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपके mobile नंबर पर otp nahi aa raha hai तो इसका काफ़ी सारा रीज़न हो सकता है। मैं आपको कुछ स्टेप बताऊंगा, अगर आप इसको फॉलो करते हैं और सही कर लेते हैं तो 100% आपका जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में ऊपर से नीचे की तरफ या फिर नीचे से ऊपर की तरफ आने के बाद यहाँ पे आपको एक बार जो है एरोप्लेन मोड का जो बटन देखने को मिलता है इसको ऑन कर दीजिए और यहाँ पे ऑन करने के बाद आपको इसको जो है एक बार फिर से बंद कर देना है। एक बार आपको ये ट्राई करके देख लेना है। कई बार क्या होता है, mobile पे नेटवर्क इशू की वजह से आपका यहाँ पे OTP नहीं आता है। अगर आप ये कर लेते हैं तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अब यहाँ पे इससे आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो यहाँ पे मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। सिंपली आपको अपने mobile फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। सो यहाँ पे सिंपली हम अपने mobile फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं। जैसे आप अपने mobile फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद जो भी नंबर पे आपका सिम है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यूज़ वोल्टी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और अगर आपके फ़ोन में ये बंद है तो इसको चालू कर दीजिए। मेरे फ़ोन में पहले से चालू है, हम इसको छोड़ देंगे। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है प्रेफर नेटवर्क टाइप, इस पर आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आने के बाद two G, three G, four G, five G का जो ऑप्शन होता है सबसे ऊपर वाला, ये वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके mobile phone में एल टी ई का ऑप्शन है कुछ इस प्रकार से, तो यहाँ पे सबसे ऊपर वाला ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे भी हमारा सेटिंग सही हो गया। एक और सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, बाहर आना है। एक बार जो है आपको यहाँ पे मैसेज वाले ऑप्शन पे दबा के रखना है, आई बटन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको जो है क्या करना है, नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे अगर आपका नोटिफिकेशन का कोई सेटिंग बंद है कुछ इस प्रकार से, तो इसको चालू कर लीजिए। और यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे नीचे के साइड में जो क्लियर डेटा का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और आपको क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो दोस्तों ऊपर के साइड में स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन आ जाएगा। अब जो आपको यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे फिर से आपको ओके वाला बटन पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको मैसेज वाले जो है एप्लीकेशन को फिर से खोलना है। अब यहाँ पे जैसे आप खोलते हैं, यहाँ पे जो है आपको एक काम करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना भी मैसेज है, इन सभी मैसेज को आपको सेलेक्ट करके एक बार जो है डिलीट कर देना है।
कई बार क्या होता है, आपका मैसेज बॉक्स फुल हो जाता है, इस वजह से भी जो है OTP नया मैसेज नहीं आ पाता है। अब दोस्तों इन सभी सेटिंग से अगर सही नहीं होता है तो आपको इंतज़ार करना है। अगर आपने एक नया नंबर लिया है तो 24 घंटा के बाद ही एसएमएस सर्विस चालू होता है, उसके बाद ही आपके नंबर पे OTP आएगा। और इससे भी आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो आप अपने mobile फ़ोन को एक मरतबा बंद कर दीजिए, फिर से चालू कीजिए और हंड्रेड आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।